हेलो फ्रेंट्स कैसे हो आप आशा है कि आप सब ठेक होगे तो फ्रेंट्स आज हम बनाएंगे मिल्क पोडर से बहुत ही स्वादेश्ट और बहुत ही बढ़िया गुलाब जाम तो आइए अब हम शुरू करेंगे तो देखिए मैंने ये मिल्क पोडर लिया हुआ है और इसमें जो छोटी मोटे गुठलिया हूं इसे आप निकाल देना और आपको अब आपको हल्का बिल्कुल निवाया दूद लेना है आपको एककप दूद बहुत रहेगा थोड़ा थोड़ा करके मैं इसमें दूद एड़ कर दूँगी ये मैंन हाफ केजी मिल्क ओडर लिया हुआ है आप ले सकते हो जितने आपको लेना हो अपने कोडिंग मैं थोड़ा थोड़ा करके दूद एड़ कर लिए ज्यादा नहीं कर रही हूं इसका आपको बहुत ही सॉफ्ट और बहुत ही अच्छा डो लगा कर तयार करना है जैसा आप रो अब इसमें एक टार नहीं डालेंगे और डाल इसमें ट्रफ अब इस पर बाने रख देंगे तो देगे क्या हमारी एक टरफ चाहसने तयार हो जाएगी मैंने एक तरह अपना घी गरब होने के लिए रख दिया था और अब हम इसकी चोटी-चोटी बॉल्स पिनाएंगे आप इसको सेप कोई भी दे सकते हैं जैसे आप देना चाहें तो देखे फ्रेंट्स मैं इस प्रकार के स्लेंडर में के आकार में इसे बना रही हूं तो देख आपको इन्हें लो फ्लेम पर ही पकाना है वरना यह अंदर से कच्छे रह जाएंगे देखे फ्रेंट्स मैंने इसमें एक गुलाब जुमिन डाल के पहले देख लिया है कि हमारा ओल्ग हमारा की गरम हुआ है या नहीं अब एक एक करके मैं सब भी डाल दूंगे इसमें तो देखे फ्रेंट्स मैंने यह पान से साथ इसमें गठे डाल लिए है और धीरे-धीरे मैं इससी तरह हिलाती रहूंगी तो देखे फ्रेंट्स दीरे-धीरे यह ब्राउन कलके हो जाएंगे आप देख सकते हूं और एक तरफ हमारी चासनी बनकर तयार हो चुकी है तो देखे फ्रेंट्स हमारी चासनी भी एक तार्की बनकर तयार हो चुकी है अब फिर से मैं इसे हिला देती हूँ आपको इसे हिलाते ही रहना है क्योंकि यह कच्छे रह जाते हैं आप इसे अगर काला जामुन बनाना चाहो तो इसे ज्यादा थोड़ा ब्लैक कर लीजिएगा तो फ्रेंट्स आप इनके कलर देख सकते हो अब हम इन्हें हमारी चासनी बनकर तयार हो चुकी है उसमें गरम गर बना बना तो देखिए मैं नहीं निकाल लूंगी और अपने चासनीं के अंदर दे दिरे आपको सभी इसे तरह गवल जामन बनाकर किन बनादेंब रहे थोब्स ⇌ इसाभ है तो дेखिए इसक तीर है मैंolve प्रेणट्स आप देख सकते हैं मैंने कितने सारी यह गुलाब ज हुए थे यह अंदर से भी है तोटके हुए हैं तो देखिए मैं आपको इस प्लेट बेड़ गुलाब जामान तोड़के दिखाती है यह रही है और घया तो आपको हमारी यह पसंद आई हो तो हमारी वीडियो को अभी है कि अपने दोस्तों अछब करना नहीं और साथ में नो ताकि आपको हमारी नहीं वीडियो का लिक मिलता रहें मैं इसी तरह आपके लिए नहीं रेस्पी लेकर आते ही रहूंगी मारे चैनल को अब भी कभी सब्सक्राइब कर लेगे